हेल्दी रहना हर इंसान का सपना होता है आज कल की लाइफस्टाइल में दोस्तों हम ऐसा देखते हैं कि छोटी-छोटी उमर में काफी सारे लोगों को काफी सारी बीमारिया हो जाती है और छोटी-छोटी उमर में लोगों को कुछ भी हो जाता है ऐसा कहा जाता है कि if wealth is lost something is lost but if health is lost everything is lost जी हाँ दोस्तो स्वास्थ्य तो खुद्रत की और से मिलने वाली हमें सबसे बड़ी gift है आज के इस वीडियो में हम ऐसे 15 golden rules के बाले में यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं ऐसे 15 नियम में आपको बताऊंगा स्वस्त रहने के लिए मेरी 12 साल की practice में जो मैंने सीखा है वो चीजे मैं आज आपके साथ share करने वाला हूँ दोस्तो इस वीडियो को बनाने के लिए हमने और हमारी टीम ने बहुत सारी मेहनत करी है तो इस वीडियो को आप अंतक जरूर देखेगा और मैं ये दावा करता हूँ कि अगर किसी ने भी ये 15 नियमों को अपनी जिंदगी में अपने day by day रूटीन में अगर इसे शुमार कर लिया तो वो हमेशा और बड़ी लंबी उमर तक वो स्वस्त रहेगा और मैं ये भी कह सकता हूँ कि उनको कोई भी दवाईया लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो आएए ज्यादा समय न लेते हुए हम जानते हैं कि स्वस्त रहने के वो 15 गोल्लर रूल कौन से है दोस्तों मैं डॉक्टर सुहिल दलाल और आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल संजीवनी आई रूदा होस्पीटल में जैसे कि मैंने आपको बताया कि स्वस्त रहने के 15 गोल्डन रूल से 15 गोल्डन रूल स्टे हेल्दी उसमें सबसे पहला रूल जो है जो रूल को हमें इंप्लिमेंट करना है वो है रोज सुबा उड़के आपको एक से दो गलास गरम गुनगुने पानी का सेवन करने को आयल वेज में उशव पान कहा जाता है और उशव पान यानि की पानी का सेवन करने से जब हम पूरी राद सोये होते हैं और सुबा जब हम उठते हैं और एक ग्लास गरम गुनगुने पानी का हम सेवन करते हैं तो उसकी वज़े से हमारा शरीर जो बिल्कुल सुसुप कावस्था में होता है वो एक्टिव हो जाता ह दूसरा पानी हमारे बॉडी में जाने से हमारी bowel movement अच्छे से होती है और जिससे हमें constipation जीसी तकलिफ नहीं रहती हमारा पेट clean हो जाता है जिसकी वज़े से हमारा पूरा दिन अच्छा जाता है पूरे दिन में हमें अच्छे से भूख लगती है और हमारा digestion भी अच्छा र पानी हम है सुबा उठके जब आप अपने face को clean करते हैं अपने चेहरे को अप दोते हैं तो अपनी आखों को अच्छे से साफ करें दोस्तों अपनी आखों को सुबा उठकर थंडे पानी से साफ करने से आपकी आखों के अंदर के muscles relax होते हैं और अंदर blood circulation बहुत अच्छे स होता है और दूसरा आपकी आखों में जो कच्रा है वो भी निकल जाता है थंडे पानी से आखों को दोने से आपको आखों के नंबर भी नहीं आते हैं और बड़ी उमर तक आपकी eyesight जो है वो अच्छी और proper बनी रहती है healthy रहने के जो 15 नियम हम discuss कर रहे हैं उसमें अगला नियम है अपने खाने में सिंदा नमक का आप शुमार करें सिंदाव नमक को pink salt या हिमालियन salt भी कहा जाता है उसे rock salt भी कहा जाता है सिंदा नमक जो है वो हमारी बोड़ी में water retention नहीं होने देता है जिन लोगों को सूजन आने की तकलीफ है उन लोगों को हमेशा सेंदा नमक का 7 करना चाहिए जो लोग हाई blood pressure के patient है उन लोगों को भी सेंदा नमक का 7 करना चाहिए सेंदा नमक का 7 करने से आपका blood pressure भी कंट्रोल में रहता है उसके बाद अगला नियम जो है वो खाना खाने के बाद कभी भी पानी ना पिये कुछ लोगों को ऐसी आदत होती है कि खाना खाने के तुरंत बाद एक गलास या दो गलास पानी पीते हैं। अगर आपको खाना खाने के बाद पानी पीना चाहिए उसके बाद बात करते हैं दोस्तों हमारा अगला नियम जो है वो हमें पूरे दिन में कितना पानी पीना चाहिए एक स्वस्त व्यक्ति को पूरे दिन में 3-4 लिटर पानी का सेवन करना चाहिए अगर आपकी लाइश्टायल जो है बिल्कुल बैठने वाली और सेडेंटरी लाइश्टायल है तो आप 2-3 लिटर पानी का सेवन कर सकते हैं और अगर आप फिजिकल एक्टिविटी करते हैं, जिम जाते हैं, योगा करते हैं, कसरत करते हैं, या आप चलने के लिए जाते हैं, दोलने के लिए जाते हैं, स्पोर्स खेलते हैं, तो आपको चार लिटर पानी का सेवन करना चाहिए, चार लिटर पानी का सेवन करने से आप कि स्कीन आपके बाल आपके चेहरा जो है वो हमेशा चमकदार रहेगा आपको कभी पथरी की बीमारी भी नहीं होगी और आपको कॉंस्टिपेशन भी नहीं होगा सोस्त रहने के अगले नियम के बारे में हम बात करते हैं कि आपके घर में जो day by day cooking में हम oil इस्तेमाल करते हैं उसमें आपको refined oil का इस्तेमाल नहीं करना है जी हाँ दोस्तों कोई भी अच्छी company का refined oil होता है वो chemical से refined किया हुआ होता है वो chemical वाला होता है जिससे बड़ी-बड़ी बीमारिया होने की हमें संभावना होती है जैसे के cancer जैसी बीमारिया भी उससे हो सकती है तो हो सके तो कच्ची गानी का और अगर कच्ची गानी का तेल आपको नहीं मिलता है तो आप filter किया हुआ तेल इस्तिमाल करें लेकिन refine oil का इस्तिमाल ना करें बहतर है अगर आप अपनी cooking जो है वो गाई के गी में करें तो ये सबसे अच्छा है अगर गाई के गी में नहीं करना है तो आप सरसो का तेल यूज़ कर सकते हैं आप काले तिल का तेल यूज़ कर सकते हैं सफेद तिल का तेल यूज़ कर सकते हैं या तो आप coconut oil का भी इस्तेमाल कर सकते हैं उसके बाद अगला नियव हम बात करें तो तीन ऐसी white चीज़े हैं जो हमें हमारे कोराक में से निकाल देनी चाहिए वो तीन वाइट चीज़े हैं, सफेज चीनी, नमक और मेदा, ये तीन ऐसी चीज़े हैं जो हमारे शरीड को बहुत ज्यादा नुकसान करती है, उससे हमारा शरीड का वजन बढ़ता है, वो हाई कैलरी होती है, इसलिए हमारा मोटापा भी बढ़ता है, डायबिटीज है, था अलावा फ्रूट्स हैं, ये सारी चीज़े आप खाईए, ये कलरफूल चीज़े हैं, हमारे शरीड को अगर हम ग्रीन लीफी वेजीटेबल्स ज्यादा देंगे, फ्रूट्स ज्यादा देंगे, तो उसकी वज़ज़ से हमें फाइबर ज्यादा मिलेगा, फाइबर इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि ये तीनों चीज़े ऐसी हैं, जिसको आईरवेज में गुरु आहर कहा गया है, गुरु आहर का मतलब होता है, जो चीज़े पच्छने में भारी होती है, जी हाँ दोस्तों, ये तीन चीज़े ऐसी हैं, जो पच्छने में बहुत ज्यादा बारी होती है, अगर आप इसका इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो आप अपने लंच में उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि लंच में आपका यहां फ्रेंज यह बहुत important है, रात को खाना खाने के बाद 500 कदम चलने से रात को खाया वह खाना जो है, वह आपका अच्छे तरीके से digest हो जाता है, आपके stress hormones जो है, वह release हो जाते हैं, आपको नीन भी बहुत अच्छे से आती है, और सुबा उटके आपकी bowel movement भी सही से होती ह उसके बाद का अगला नीयम है, कि रात को आपको junk food या heavy food बिल्कुल नहीं खाना है, यह उसी नीयम के जैसा है, जो मैंने आपको आगे बताया, क्योंकि रात को heavy food या junk food खाने से उसका digestion अच्छे से नहीं होता है, और वो खाया हुआ खाना अच्छे से अगर digestion नहीं होगा, तो उसकी वज़े से हमें पाचन related काफी सारी बीमारियों का सामनात करना पड़ सकता है, उसके बाद हमारा अगला नीयम है दोस्तो, ठंडा पानी बिल्कुल भी ना पिये, काफी सारे लोगों को बहुत ठंडा पानी पीने की, चिल्ड पानी पीने की आदत होती है, मैंने ऐ पाचन क्रिया बिल्कुल कमजोर हो जाती है, जिसकी वज़े से हमें शरीर में कफ और वायू के related काफी सारी बीमारिया हो सकती है, मतलब कि आपको regular sinus का problem, पुरानी शर्दी का problem भी हो सकता है, आपको constipation भी हो सकता है, आपको joint pen भी हो सकता है, और उसके जैसा ही एक और निय पाचन के रोग है, उसमें से कोई पी एक बीमारी हो सकती है, ऐसा आयूरेट में उसका clear निर्देश किया गया है, इसलिए जिस तरीके से मैंने आपको बताया, वैसे आपको पानी पीना है, और healthy रहने का हमारा आखरी नियम है, कि पूरे दिन में कम से कम 10,000 स्टेप्स आप आपको चलना है, ये 10,000 स्टेप्स आपको किस तरह से पता चलेगा कि आप चल रहे हैं, 10,000 स्टेप्स चलने के लिए आजकल हमारे मोबाइल में काफी सारी ऐसी एप आती है, उस एप में उसको measure कर सकते हैं, अगर आपको 10,000 स्टेप्स चलने की आदत नहीं है, तो आप अच्छे से sweating होता है, sweating अच्छे से होगा, तो शरीर का जो toxins है वो बाहर निकल जाएगा, और आपको high cholesterol जैसी बीमारी कभी नहीं होगी, आपका heart हमेशा healthy रहेगा, आपके muscles हमेशा active रहेंगे, चलना हमारी सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है, तो दोस्तों, आज मैंने यहा अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, तो इस चैनल को आप जरूर से सब्सक्राइब करें, और इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ, अपने चाहने बालों के साथ जरूर से शेयर करें, दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा, वो जरूर से कमेंट करना ना बूले, औ और मैं आपके साथ अगले वीडियो में जरूर से मिलूँगा, तब तक अपना त्यान रखें, स्वस्त रहें, हेल्दी रहें. झाले वीडियो में जरूर शेश, प्रिडियो में जरूर से मिलूष में जरूर से रहें.